हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा SKTechnical यूट्यूब चैनल। दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और साथ ही साथ प्रेस भी कर दीजिए इस बेल आइकन को ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा SKTechnical यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्यप्रदेश vyapam के द्वारा एक नई वैकेंसी निकाली गई है, जो जेल प्रहरी की वैकेंसी निकाली गई है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जेल प्रहरी की वैकेंसी के बारे में। मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, जैसे कि आपको आवेदन कब से प्रारंभ हो रहे हैं और इसमें क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट लगेंगे, आपको इसमें न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए आपके पास, आयु आपकी आयु कितनी होनी चाहिए मतलब, और आपकी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता कित, कितनी होनी चाहिए, आपको इस, इसकी एग्ज़ाम कब होगी, आपकी इसमें पद कितने दिए गए हैं, आपको इस इसके लिए फॉर्म आवेदन कहाँ से करना है, मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा। दोस्तों मेरे इस वीडियो में बने रहिए और इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आपने मेरे SKTechnical यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी मेरे SKTechnical यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको हम मध्यप्रदेश vyapam की मध्यप्रदेश प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाते हैं। दोस्तों इस वेबसाइट के लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप इस वेबसाइट पर डायरेक्ट आ सकते हैं। देखिए तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो जेल प्रहरी भर्ती परीक्षा 2020 का नोटिफिकेशन जारी हो गया है और इसकी नियम पुस्तिका और विज्ञापन भी जारी कर दिए गए और संशोधित नियम नियम पुस्तिका भी जारी कर दी गई है। तो चलिए दोस्तों हम इसकी नियम पुस्तिका को पढ़ते हैं और मैं आपको इसके बारे में पूरी डिटेल से बात करेंगे। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर दिखाया गया है इसकी नियम पुस्तिका में जेल मुख्यालय मध्यप्रदेश भोपाल के अंतर्गत जेल प्रहरी भर्ती परीक्षा 2020 के आवेदन प्रारंभ हो चुके हैं। इसके आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि 27/7/2020 से आवेदन आरंभ आवेदन की अंतिम तिथि 10/8/2020 तक है दोस्तों। और यदि दोस्तों आवेदन भरते समय यदि आपसे कुछ गलती हो जाती है तो इसके संशोधन की तिथि भी 27/7/2020 से और इसकी अंतिम तिथि संशोधन करने की 15/8/2020 तक है। और दोस्तों हम बात करेंगे इसमें आपको परीक्षा शुल्क कितना लगेगा। दोस्तों परीक्षा शुल्क यहाँ पर जैसा कि दिखा दिया गया है एस टी एस सी और ओ बी सी के लिए ढाई सौ रुपये है और जो अनारक्षित सामान्य वाले अभ्यर्थी हैं उनके लिए पाँच सौ रुपये परीक्षा शुल्क यहाँ पर रखा गया है। और दोस्तों आपको इसको लिए सिक्सटी रुपीज़ का पोर्टल चार्ज अलग से रुपये देना होगा। यहाँ पर जैसा कि लिखा हुआ है आप यहाँ से देख सकते हो। दोस्तों इस पीडीएफ के मैं आपको मेन मेन पॉइंट्स बताऊँगा, जैसे कि एक भर्ती परीक्षा के लिए जो जो ज़रूरी पॉइंट्स होते हैं वो पॉइंट्स मैं आपको इस पीडीएफ इस नियम पुस्तिका में मैं आपको बताऊंगा। अब दोस्तों हम बात करेंगे इसकी एग्ज़ाम कब होगी, जेल प्रहरी की एग्ज़ाम कब होगी। यहाँ पर जैसे कि यहाँ दिखा दिखाया गया परीक्षा दिनांक एवं दिन तीन से दस नवंबर नवंबर 2020 तक इसकी इसकी एग्ज़ाम चलेगी और इसकी एग्ज़ाम दो पालियों में होगी, प्रथम और द्वितीय। प्रथम पाली का समय यहाँ पर देख सकते हैं सात से आठ बजे के बीच और द्वितीय पाली का समय यहाँ पर देख सकते हो बारह से एक बजे के बीच। दोस्तों इन तारीखों में कुछ बदलाव भी हो सकता है, तो दोस्तों बने रहे आप इस इस वेबसाइट पर आकर आप देख सकते हो।
अब दोस्तों हम बात करेंगे कि इसमें आवेदन करने के लिए आपको किन किन डॉक्यूमेंट से आवश्यकता होगी। दोस्तों यदि आपने vypam की प्रोफाइल आपके पहले से बनी हुई है तो आप इसमें इस वैकेंसी में आप डायरेक्ट आवेदन कर सकते हो। और दोस्तों यदि आप में आप की इस vyapam प्रोफाइल नहीं बनी हुई है तो आपको इसके लिए सबसे पहले आपको इसमें आपकी प्रोफाइल बनवानी होगी। दोस्तों vyapam की प्रोफाइल बनवाने के लिए सबसे पहले आपके पास आधार कार्ड होना बहुत ही आवश्यक है। यदि दोस्तों आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है तो दोस्तों अच्छी बात है। यदि आपके मोबाइल में आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर नहीं जुड़ा हुआ है तो दोस्तों आपको बायोमेट्रिक सत्यापन के द्वारा कियोस्क के माध्यम से आपके लिए इस प्रोफाइल के लिए आवेदन करना होगा। और इसके लिए आपको पासपोर्ट फ़ोटो होना आपके पास बहुत बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों आपको इसके लिए पासपोर्ट फ़ोटो लगेगा। तो दोस्तों पासपोर्ट फ़ोटो आपका तीन माह से पुराना, अधिक पुराना नहीं होना चाहिए। और आपके पासपोर्ट फ़ोटो में जब आपने फ़ोटो खिंचवाई थी उसकी दिनांक होनी चाहिए और दिनांक के साथ साथ आपका जो नेम, आपका जो नाम होता है वो भी अंकित होना चाहिए। और दोस्तों फ़ोटो के और फ़ोटो आपकी अच्छी क्वालिटी में होना चाहिए और फ़ोटो के साथ साथ आपको आपके जो मोबाइल नंबर होना चाहिए और ईमेल आईडी होना चाहिए आपके पास, दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की मार्कशीट। और यदि आप एस टी एस सी और ओ बी सी में आते हो तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा और यदि आप दिव्यांग हो तो आपके पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। दोस्तों इन डॉक्यूमेंट्स की आपको प्रोफाइल बनवाने के लिए आवश्यकता होगी और इनके साथ साथ आपको एक फॉर्म दिया जाएगा। दोस्तों ये फॉर्म कुछ इस प्रकार का होगा। यहाँ पर आपकी फ़ोटो लगेगी, यहाँ पर आपके हस्ताक्षर। दोस्तों हस्ताक्षर में सिग्नेचर के बारे में मैं आपको एक टिप देना चाहता हूँ। दोस्तों आपके हस्ताक्षर यदि आप हिंदी में कर रहे हो तो अच्छी बात है, यदि आप इंग्लिश में करते हो तो इंग्लिश में आपको कैपिटल लेटर में हस्ताक्षर नहीं करना है और आपकी जो लघु हस्ताक्षर होते हैं शॉर्ट शॉर्ट हस्ताक्षर नहीं करना है और क्योंकि आप यदि करते हो तो आपका आवेदन रिजेक्ट हो सकता है। और यदि आप, आपको यहाँ पर नीचे आपका जो सौ घोषणा सौ घोषणा आपको इसे करना होगा और आपको आपका जो हैंड राइटिंग है सब जो यहाँ पर लिखा हुआ है कि मैं प्रमाणित करता हूँ, सभी आपको यहाँ पर अपनी हैंड राइटिंग में आपको इस बॉक्स में लिखना होगा और आपकी प्रोफाइल के लिए आवेदन करना होगा। तो चलिए दोस्तों हम बात करते हैं इस पीडीएफ को नीचे आकर और मैं आपको मेन मेन पॉइंट्स बताता हूँ। जैसा कि दोस्तों अब मैं बताने वाला हूँ कि यहाँ पर जैसे कि हम देखते हैं पदनाम, वेतन मान और शैक्षणिक योग्यता। जैसे कि यहाँ पर जैसे कि देख रहे हैं आप आप यहाँ पर पद नाम कार्यपालिक कार्यपालिक के भर्ती परीक्षा है। यहाँ पर आप वेतन देख सकते हो, वेतन के लिए आप यहाँ पर इस पीडीएफ को पूरा पढ़ सकते हो। यहाँ पर आरक्षण तालिका, आरक्षण के लिए आप यहाँ पर इस तालिका को देख सकते हो। और सीधी भर्ती है दोस्तों, सीधी भर्ती जेल प्रहरी की है। यहाँ पर कार्यपालिक की भर्ती भर्ती है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें कितने पद है, S T, S C, O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए सभी के लिए अलग अलग पदों के लिए भर्ती की गई है, भर्ती है। दोस्तों यहाँ पर कुल पद दो सौ छब्बीस है। दोस्तों आप इस तालिका में देख सकते हो कि आप किस श्रेणी में आते हो और आपके लिए कितने पदों के लिए यहाँ पर भर्ती है। दोस्तों यहाँ पर सीधी भर्ती जेल प्रहरी कार्यपालिक संविदा कर्मचारियों के लिए बीस प्रतिशत आरक्षण भी दिया गया है। दोस्तों उनके लिए अलग से यहाँ पर पद दिए गए हैं जो छप्पन, उनके कुल पद छप्पन है। और दोस्तों वो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अनारक्षित E W S, S T, S C और ओ बी सी के लिए अलग अलग यहाँ पर डिवाइड कर दिए गए हैं पदों के लिए।
अब दोस्तों हम बात करेंगे इसके लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता कितनी होनी चाहिए। दोस्तों आवेदक को दस प्लस दो प्रणाली के अधीन कम से कम हाई स्कूल परीक्षा पास होनी चाहिए। दोस्तों हाई स्कूल उत्तीर्ण होना चाहिए, मतलब दस दसवीं आपको इसमें उत्तीर्ण होना चाहिए दसवीं परीक्षा। और यदि आप पुराने पद्धति से यदि आप पुराने पद्धति से आप आते हो तो आपको हायर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। अब दोस्तों हम बात करेंगे शारीरिक मापदंड। यदि आप पुरुष अभ्यर्थियों के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर की ऊंचाई होनी चाहिए और सीना तिरासी सेंटीमीटर होना चाहिए। और महिलाओं के लिए जैसा कि यहाँ पर दिया गया है एक सौ अट्ठावन सेंटीमीटर ऊंचाई होनी चाहिए और सीना उनके लिए कंपलसरी नहीं है। दोस्तों आप ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस नियम पुस्तिका को और पढ़ सकते हो, मैं आपको मेन मेन पॉइंट्स बता रहा हूँ। अब दोस्तों हम बात करेंगे नीचे आकर और पीडीएफ को नीचे कर कर और मैं आपको मेन मेन पॉइंट्स आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। अब हम दोस्तों बात करेंगे इसमें आयु कितनी, मतलब कितनी न्यूनतम आयु कितनी होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पर न्यूनतम आयु होना चाहिए अठारह वर्ष, जो एक जनवरी 2020 को आप अठारह वर्ष के हो जाना चाहिए और तैंतीस साल से अधिक पुराने नहीं होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर दिखा दिया गया जैसे कि पुरुष अभ्यर्थियों के लिए सामान्य और अनारक्षित के लिए अठारह वर्ष से तैंतीस वर्ष तक है, जो मतलब जो सामान्य में आते हैं और अनारक्षित में आते हैं वो अठारह वर्ष से तैंतीस वर्ष वाले छात्र आवेदन कर सकते हो। और महिला आवेदनों के लिए और पुरुष आवेदनों के लिए जो एस टी, एस सी और ओ बी सी के लिए आते हैं वो अठारह वर्ष से से अठारह वर्ष से न्यूनतम अठारह वर्ष होना चाहिए और अधिकतम अड़तीस वर्ष के होना चाहिए। दोस्तों उनको पाँच वर्ष के लिए छूट मिल जाती है, जैसे कि पर लिखा गया है तैंतीस प्लस फाइव टोटल अड़तीस साल के छात्र आवेदन कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर। और दोस्तों मैं आपको मेन मेन पॉइंट्स और नीचे आपको मैं बता देता हूँ यहाँ पर। दोस्तों ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस पीडीएफ को यहाँ पर पढ़ लीजिए, जैसे कि यहाँ पर परीक्षा केंद्र परीक्षा केंद्रों के लिए आपको क्या क्या ले जाना है। दोस्तों आपको इसके लिए सबसे पहले आपको लिखित परीक्षा एग्ज़ाम पास करनी होगी, फिर आपको जो फिजिकल होगा, फिर आपका मेडिकल होगा और फिर आपका प्रशिक्षण होगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो प्रहरी पद हेतु शारीरिक प्रवीणता टेस्ट, जो मतलब आपका फिजिकल होता है, इसमें आपको क्या क्या लगेगा। यहाँ पर आपकी आठ सौ मीटर की दौड़ होगी जो दो मिनट और पचास सेकंड में आपको पूरी करना होगी, जो पुरुष आवेदकों के लिए है। और यहाँ पर गोला फेंक भी होगा, जो बीस फीट का गोला, बीस फीट फीट तक आपको गोला फेंकना है। इसका गोले का वजन आपका यहाँ पर लिया हुआ है जो सात किलो और छब्बीस किलोग्राम का, सात पॉइंट दो टू सिक्स ज़ीरो किलोग्राम का होगा। और यहाँ पर महिला, महिलाओं के लिए चार मिनट और चार मिनट के लिए आठ सौ मीटर की दौड़ होगी। और यहाँ पर सोलह फीट उनको गोला फेंकना है, इनका जिसका वजन गोले का होगा चार किलोग्राम। वो जो भूतपूर्व सैनिक और होमगार्ड के सैनिक होते हैं उनके लिए तीन मिनट और पंद्रह सेकंड के लिए की आठ सौ मीटर की दौड़ होगी। उनका गोला पंद्रह किलोग्राम का होगा, पंद्रह फीट तक उनको गोला फेंकना पड़ेगा। सॉरी दोस्तों, पंद्रह फीट तक उनको गोला फेंकना पड़ेगा। और उनका गोले का वजन सात सात point two six zero kilogram kilogram है।
दोस्तों यहाँ पर जैसे कि और यहाँ पर देख सकते हो प्रहरी पद हेतु चयन सूची यहाँ पर जारी की जाएगी। जो Madhya Pradesh professional examination board Bhopal के द्वारा जारी की जाएगी। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस पीडीएफ को पढ़ लीजिएगा। दोस्तों मैंने आपको मेन मेन पॉइंट्स बता दिए गए हैं कि आपको कैसे क्या आवेदन करना है। आवेदन के लिए आपको mp online के लिए अधिकृत कियोस्क पर जाकर आपको इसका आवेदन करना होगा। और इसके बारे में मैंने आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में पूरी जानकारी दी गई है। आवेदन कहाँ से करना है, कैसे करना है और मैंने डॉक्यूमेंट्स क्या लगेंगे, परीक्षा कब से, शैक्षणिक योग्यता, शारीरिक शारीरिक योग्यता, आयु, सभी के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दी है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही और मेरे SKTechnical यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।